Welcome back guys, आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे Preposition का यूज जो इस प्रकार से होगा, on का use with, from, off, into और after, ये सभी छह Preposition का यूज जानेंगे इस वीडियो में किस प्रकार से किया जाता है। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले on Preposition का यूज इसका कहाँ कहाँ पर किया जाता है। पहला यूज किया जाता है किसी चीजों पर कोई चीज होना, उसके साथ में किया जाता है। दूसरा होता है किसी तरफ में होना, तो उसके लिए आप on का यूज करते हैं। और तीसरा होता है दिन और तारीख बताने के लिए आप उस समय on का यूज करते हैं। तो किस प्रकार से करते हैं पहले जानते हैं किसी चीजों पर कोई चीज का होना, उस सेंस में on का यूज। तो एग्जांपल देखिए, एग्जांपल है mobile is kept on the table. इसका मतलब ये हो गया कि टेबल पर मोबाइल रखा हुआ है। तो किसी सतह पर, तो सतह क्या है, सतह आपका टेबल है और इस पर आपका मोबाइल रखा हुआ है, उसके ऊपर रखा हुआ है। इस प्रकार के क्वेश्चन है कि टेबल पर मोबाइल रखा हुआ है और यहाँ पर on का जो हिंदी मीनिंग है गाइस, यहाँ पर पर का मीनिंग ये दे रहा है। इसी प्रकार से अगला एग्जांपल देखिए, I am standing on the roof. अब देखिए आपका जो रूफ है, छत जो है, ये आपका एक सतह है और इसके ऊपर खड़े हैं, ये तो मैं छत पर खड़ा हूँ, तो आपका सतह क्या है, सतह है आपका रूफ और रूफ के ऊपर। तो यहाँ पर हिंदी मीनिंग जो दे रहा है वो पर का मीनिंग दे रहा है कि I am standing on the roof, मैं छत पर खड़ा हूँ। इस प्रकार से। इसी प्रकार से अगला है guys, Rahul is sitting on the table. अब समझिएगा कि सतह क्या है, सतह यहाँ पर आपका टेबल और टेबल के ऊपर मतलब टेबल के पर, टेबल पर राहुल जो है वो बैठा हुआ है, मतलब राहुल टेबल पर बैठा हुआ है। इस प्रकार से आपने देखा कि पहला यूज कोई सतह पर होना, उसके सेंस में आप on Preposition का यूज करते हैं। अब बात यह है कि Preposition का यूज किया क्यों जाता है, इसका यूज इसलिए किया जाता है गाइस कि जब सेंटेंस में देखिए क्या है कि जैसे मैं यहाँ पर on हटा दूं तो मैं लिखा रहेगा कि mobile is kept the table. यहाँ पर कोई रिलेशन नहीं बन रहा कि द टेबल का रिलेशन नहीं बन रहा कि मोबाइल is kept से। तो रिलेशन को बनाने के लिए Preposition का यूज करते हैं, बीच में जोड़ते हैं। और यहाँ पर समझ लीजिए कि कंजंक्शन और Preposition जो है ये दोनों कनेक्टर कहलाता है, जोड़ने का काम करता है सेंटेंस में आपके वर्ड्स को। तो इसलिए समझते हैं अगला यूज जो कि जानते हैं on Preposition का ही, लेकिन इसमें जानेंगे किसी तरफ में होना के सेंस में इसका यूज जानेंगे। जैसे एग्जांपल देखिए, मौसम is standing on the right. आप समझिएगा कि मौसम जो है वो दाईं तरफ खड़ी है, किसी तरफ में होना, दाईं तरफ बाईं तरफ, इस प्रकार के सेंस में। तो मौसम is standing on the right side, इसे बोलते हैं ना। इस पे अगला है guys, you were sitting on the left, मतलब आप जो है वो बाएं तरफ बैठे थे। You were sitting on the left, किसी तरफ में होने के लिए आप on का यूज करते हैं। पहला यूज था आपका किसी सतह पर, दूसरा यूज आपका किसी तरफ में होने के लिए। तो गाइस इसी प्रकार से अगला है दिन और तारीख के साथ भी आप इसका यूज करते हैं। तो चलिए कैसे, जैसे हो गया we played cricket on Monday. अब यहाँ पर देखिए आपका दिन है ये, और दिन से पहले आप यहाँ पर देखिए मंडे जो आपका दिन है, और दिन के पहले यहाँ पर आपने देखा कि on का यूज किया हुआ है कि we played cricket on Monday. इसी प्रकार से अगला है कि हम लोग देखिए, हम लोग सोमवार को क्रिकेट खेले थे या फिर खेले, इस प्रकार से हो गया। अगला है he comes on twenty first December two thousand twenty first. मतलब देखिए क्या इसका मतलब देखिए क्या यहाँ पर शेड्यूल की बातें हो रहा है गाइस, तो यहाँ पर आप इसका मीनिंग जो देंगे ना फ्यूचर इंडेफिनिट का देंगे। सेंटेंस बना हुआ है भले प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, लेकिन देंगे फ्यूचर इंडेफिनिट का। क्यों देंगे? प्रेजेंट इंडेफिनिट को अगर आप सही रूप से समझ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। इसी प्रकार से वह 21 दिसंबर 2022 को आएगा, या फिर अगर इसका प्रॉपर ऐसे हम जाने के ट्रांसलेट करें तो कि वह 21 दिसंबर 2022 को आता है, ये हो जाएगा। यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर आपका डेट है और डेट से पहले यहाँ पर आपने Preposition on का यूज किया हुआ है। ही कम्स, वो आता है ऑन कब, 21 दिसंबर 2022 को, इस प्रकार से था। मतलब आप दिन और तारीख के साथ भी ऑन का यूज करते हैं तीन जगहों पर। पहला था आपका जब आपने बात की किसका, किसी सतह पर होने का, दूसरा था किसी तरफ में होने का, और तीसरा था आपका दिन और तारीख के बताने के साथ। तो चलिए अगला यूज समझते हैं गाइस, with Preposition है मेरे पास और इसका यूज कहाँ कहाँ पर किया जाता है। तो पहला इसका यूज तो किया जाता है कब, कि जब आप किसी चीज का प्रयोग करके कोई चीज करते हैं, मतलब औजार के रूप में, औजार के रूप में आप किसी चीज का प्रयोग करके कुछ करते हैं तो विद लगाते हैं। दूसरा है आपके पास कि किसी के साथ होना, किसी के साथ होने के साथ में आप करते हैं Someone या फिर समथिंग के साथ है तो आप यूज करते हैं with का। अगला है कि, कि देखिए क्या है कि अब यूज करते हैं इसका कि किसी चीज का प्रयोग करके कुछ करना औजार के रूप में, तो इसका कैसे करते हैं। एग्जाम्पल क्या है, एग्जाम्पल इस प्रकार से है कि I wrote a letter with a pen. अब यहाँ पर देखिए जो विद अ पेन जो लिखा हुआ है, अ पेन जो है ये आपका कलम क्या है, आपका एक औजार है, आपने इससे ही तो एक लेटर को लिखा, अगर पेन नहीं होता शायद नहीं लिख पाते। तो यहाँ पर क्या है, किसी चीज का प्रयोग करके, तो प्रयोग किसका किया मैंने, पेन का किया, यहाँ पर आपको विद का यूज करना होगा। ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि इसका आपने एक औजार के रूप में इसका यूज किया हुआ है। इस, मैंने कलम से एक पत्र लिखा। इसी प्रकार से अगला है कि Rahul cut the cake with a knife. मतलब क्या हुआ कि राहुल ने चाकू से केक काटा। आप समझिएगा कि नाइफ जो है इसका यूज किस तरह हुआ, एक औजार के रूप में हुआ कि, कि, कि अगर केक काटना था, अगर नाइफ नहीं रहता तो केक नहीं काटता, सीधी सी बातें हैं। ऐसे आप अपना बाय जबरन कर ले अलग बात है। ऐसे समझिएगा कि नाइफ से क्या हुआ कि काटा, नाइफ जो यहाँ पर यूज किया गया एक औजार के रूप में यूज किया गया गाइस, इतना आपको ध्यान में रखना है। अगला है गाइस कि Rajesh killed a bird with a stone. आप समझिएगा राजेश ने पत्थर से एक पक्षी को मारा। आप समझिएगा यहाँ पर जो आपका स्टोन है ये क्या है, ये आपका एक औजार की तरह यूज हुआ गाइस कि मैंने या फिर राजेश ने या फिर किसी ने भी आपका पत्थर से अगर आपने पक्षी को मारा है या किसी को मारा है तो आपका पत्थर क्या हो गया, एक औजार हो गया, आपने उसका यूज किया है और उसके बाद आपने वो काम किया है। कैसे हो जाएगा यहाँ पर देखिए क्या, विद अ स्टोन। इस प्रकार से आपको समझ में आ गया कि स्टोन आपका एक औजार के रूप में यूज हुआ है और इससे पहले आपका विद Preposition आएगा। इसी प्रकार से समझिएगा इस अगला यूज विद का ही, लेकिन इसका यूज जानेंगे हम लोग कब, किसी के साथ होने के सेंस में, मतलब Someone किसी के साथ, समथिंग किसी चीजों के साथ। तो चलिए एग्जांपल लेते हैं, I am always with you, मैं हमेशा आपके साथ हूँ, मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। आप समझिएगा कि किसी के साथ, किसके साथ, तो यू के साथ। यू क्या है आपका, Someone समझ सकता है इसे। अब यहाँ तो आपका पता चल गया था आपने यू कर दिया है, तो विद यू इस प्रकार से हो गया, आपने किसी के साथ होने के सेंस में। इसी प्रकार से कि she is living with her husband, वो अपने पति के साथ रह रही है। अब समझिएगा विद यहाँ पर क्या लगा, किसके साथ होने के, हर हस्बैंड, अपने पति के साथ, किसी के साथ होने के सेंस में आप विद का यूज करते हैं गाइस। इस प्रकार से हो गया। सो गाइस अगला है आई अग्री विद यू, मैं आपसे सहमत हूँ। किससे, तो किसी के साथ या किसी से होने के सेंस में आपने आपको यहाँ पर विद का यूज करना होता है। अगला है I am working with a laptop, मैं लैपटॉप में काम कर रहा हूँ या फिर लैपटॉप से काम कर रहा हूँ। समझिएगा यहाँ पर लैपटॉप क्या है आपका, किसी के साथ है, ऐसे आप समझ सकते हैं। और यहाँ पर आपको विद का यूज करना है। इस प्रकार से आपको समझ में आना चाहिए और आपको यूज करना है। इस प्रकार से आप सारी चीजें समझ पाएंगे गाइस। और ऐसी बातें हैं, ये भी आपका विद अ लैपटॉप जो है, लैपटॉप आपका क्या हुआ, एक औजार हो गया और इसके थ्रू आप काम कर रहे हैं, ऐसे भी आप समझ सकते हैं। अपना थोड़ा सा सेंस लगाइए, बाकी चीजें आसान हो जाएगा। और इसी प्रकार से गाइस from का यूज जानेंगे और from का यूज कब किया जाता है इसका यूज समझते हैं। पहला तो किसी स्रोत से होने का, तो जब from एनी सोर्स, किसी स्रोत से जब होता है तो from का यूज करते हैं। दूसरी बातें हैं जब किसी समय से हो उस, उस समय भी हम from का यूज करते हैं। और अगला है किसी जगह से जब है उस समय भी हम from का यूज करते हैं। जिसके लिए समझते हैं पहला किसी स्रोत से, तो किसी स्रोत से एग्जांपल देखिए क्या है, I wrote a letter from the book. आप समझिएगा मैंने किताब से एक पत्र लिखा, तो सोर्स क्या था, पत्र लिखने का सोर्स क्या था, सोर्स ये था कि बुक से मैंने लिखा है। किससे लिखा है, बुक से। अगर बुक नहीं होता तो पत्र नहीं लिख पाता, सीधी सी बात है। तो मेरा सोर्स क्या था, बुक था, इसलिए यहाँ पर आपको इससे पहले from का यूज करना हुआ। इससे बगैर समझिए आप कि I heard this news from YouTube channel. अब समझिएगा मैंने यह खबर यूट्यूब चैनल से सुना। अब समझिएगा कि आपका सोर्स क्या है, खबर सुनने का सोर्स क्या है, आपका स्रोत क्या है। स्रोत ये है कि यूट्यूब चैनल स्रोत है और इससे पहले आपको from का यूज कर देना है। सीधी सी बात है, अगर आप कॉन्सेप्ट को थोड़ा समझ लेंगे तो सारी चीजें आसान हो जाएगा और यूज करना भी, साथ ही साथ इसका कैसे प्रॉपरली यूज कर सकते हैं। सो गाइस अगला यूज जानते हैं हम लोग from का ही, लेकिन इसका यूज नहीं है अगले सेंस में, मतलब किसी समय से के, किसी समय से मतलब हो जाएगा क्या, I will work from after tomorrow. इसका मतलब क्या हो गया कि मैं कल के बाद से काम करूंगा। अब यहाँ पर from का जो मीनिंग हो गया गाइस, से का मीनिंग यहाँ पर ये दे रहा है कि मैं कल के बाद से, after टुमारो मतलब कल के बाद, from मतलब से, यहाँ पर आपका टाइम बता रहा है, किसी समय बता रहा है, तो यहाँ पर आप समय के लिए आप यहाँ पर यूज कर लिए from का। इसी प्रकार से कि we will start working from three o'clock, मतलब देखिए क्या यहाँ पर थ्री ओ क्लॉक या क्या है आपका एक टाइम है और इससे पहले आपने from का यूज किया हुआ है। यहाँ पर समझ hindi क्या हो जाएगा, हम लोग तीन बजे से काम करना शुरू करेंगे, we will start working from three o'clock, इस प्रकार से हो गया। अगला इस प्रकार से जानेंगे गाइस, जो कि हम यूज करेंगे from का ही, लेकिन किसी जगह से होने के सेंस में, तो किस प्रकार से होगा, Rahul is coming from Delhi. आप समझिएगा यहाँ पर दिल्ली जो है ये आपका क्या एक प्लेस है, एक स्थान है। जब एक स्थान है, प्लेस है, तो आप इसके पहले आप क्या यूज कर लिए from का, और इसका hindi मीनिंग क्या हो गया, से का सेंस में, से का सेंस में आप from का यूज कर लेते हैं जब किसी स्थान से आप बातें करते हैं। जैसे हो जाएगा कि राहुल दिल्ली से आ रहा है, अब समझिएगा राहुल दिल्ली से आ रहा है मतलब हो गया कि Rahul is coming from Delhi. अगला है कि he was coming from coaching at the time when I met him. आप समझिएगा कि वह उस समय कोचिंग से आ रहा था जब मैं उससे मिला। He was coming from coaching, वो कोचिंग से आ रहा था, एट द टाइम उस समय, व्हेन जब I met him मैं उससे मिला। अब समझिएगा यहाँ पर आपका क्या है, अब ये कोचिंग आपका क्या है, समझिएगा ये कोचिंग आपका क्या है, स्थान है, कोई प्लेस है, और इससे प्लेस से आप यहाँ पर from का यूज किए क्योंकि वहां से। और दूसरा बात है, आप ये समझ सकते हैं कि किसी स्थान को छोड़ने का जब चांस आता है कि मैं दिल्ली से, मतलब दिल्ली से वो आ रहा है तो दिल्ली को वो छोड़ रहा है, कोचिंग से आ रहा है तो कोचिंग को वो छोड़ रहा है। यहाँ पर आप छोड़ने के सेंस में भी from का यूज करते हैं। दूसरा सेंस आप लगाइए, बाकी चीजें समझ आ जाएगा। इसी प्रकार से गाइस हम यूज समझते हैं अगला, और वो होगा ओ एफ एफ। इसका यूज कब करते हैं, इसका यूज करते हैं गाइस एक ही सेंस में, वो होता है किसी सतह से अलग होने के सेंस में, वो भी मोशन के साथ। कैसे होगा, जैसे monkey jumped off the tree, इसका मतलब क्या हो गया कि बंदर पेड़ से कूदा, जैसे ही कूदा उसमें गति था, गति के साथ वो काम हुआ है। इस प्रकार से आप यूज कर लेंगे किसी सतह से अलग होना के सेंस में, वो भी मोशन के साथ, गति के साथ। तो यहाँ पर off का जो hindi मीनिंग होगा गाइस वो से का मीनिंग ये देगा आपको कि monkey jumped off the tree, मतलब बंदर पेड़ से कूदा मोशन के साथ। इसी प्रकार से कि move the pen off the table, आप समझेगा कि टेबल से पेन को हटाओ। यहाँ पर देखिए क्या पेन को सब टेबल से हटाएगा तो क्या होगा, मोशन होगा ना, गति होगा ना, कि उठाने का गति होगा। यहाँ पर आपका से हो गया कि टेबल से, यहाँ पर आपने ओ एफ एफ का यूज किया है। इसी प्रकार से a child fell off the roof, अब समझिएगा कि बच्चा जो है वो छत से गिर गया। अब यहाँ पर छत आपका क्या एक सतह है, और इस सतह से क्या हुआ, मोशन के साथ वो गिरा है, मोशन उसमें गति है, यहाँ पर आपका से का यूज हुआ है।
कंफ्यूज नहीं करना है। मोशन के साथ जब हो, जब आप मोशन की बातें करते हैं तो मोशन का मतलब हो गया गाइस गति। जब उसमें गति हो, स्पीड हो, उस समय जब काम हो तो फिर आप ऑफ का यूज करते हैं, जो कि बहुत ही इजी है यूज करना। इस प्रकार से अगला है कि I am wiping the dust of the white board. इसका मतलब ये हो गया कि मैं बोर्ड से धूल पोंछ रहा हूँ। अब समझिएगा ये आपका क्या है, ये एक सतह है, सतह क्या है आपका व्हाइट बोर्ड है, और इससे, इससे क्या हो रहा है, क्या हट रहा है, तो डस्ट मतलब धूल हट रहा है, वो भी मोशन के साथ। जब आप पोंछते हैं, जब आप कोई चीज को मिटाते हैं, इरेज करते हैं, उसमें क्या होता है, गति होता है, गति के साथ काम होता है, तो फिर आपको वहां पर से का यूज के लिए आपको ऑफ का यूज करना होगा, ओ एफ एफ आपको ध्यान देना है। बहुत से लोग ओ एफ का यूज कर लेते हैं, नहीं गाइस, ओ एफ एफ मतलब एफ को डबल। इसी प्रकार से अगला समझिए गाइस इनटू, और इनटू का यूज कब करते हैं समझना ये। इनटू का यूज तब करते हैं जब मोशन की बातें हो और गतिशील अवस्था बातें करते हैं। अब यहाँ पर क्या होगा, तो उस समय था ओ एफ एफ मतलब था से, अब यहाँ पर क्या है ओ, यहाँ पर है आपका ये भी मोशन की बातें कर रहा है, और यहाँ पर आई एन टी ओ है, और इसका मीनिंग होगा गाइस क्या, मे का मीनिंग होगा। वहां पर था से का, यहाँ पर होगा मे का, तो कंफ्यूजन नहीं है, आप इजीली इसे समझ सकते हैं। अगला जैसे Aman came into the room, इसका मतलब क्या हो गया, अमन रूम में आया। अब देखिए रूम में जो आएगा तो वो क्या है, गति के साथ आएगा। र-, ऐसा मतलब हो गया कि रमन, आ, सॉरी अमन जो आया वो मतलब मोशन के साथ अंदर चला गया, किसमें, रूम में। यहाँ पर आपका क्या होगा, इनटू लगा दिए मे के सेंस में। इसी प्रकार से गाइस अगला है कि Ravi fell into the river. अब समझिएगा रवि नदी में गिर गया। अब समझिएगा ये आपका क्या है, नदी है, और नदी में में के लिए आपको क्या लगे यूज करना, इन या इनटू, इनटू का यूज करना है गाइस। क्यों, क्योंकि जो एक्शन हुआ है वो एक्शन आपका मोशन में हुआ है, गति में हुआ है। अगर वो गिरा, समझिएगा, अगर वो गिरा तो गति के साथ गिरा, गिरेगा तो गति के गति तो होगा ना, इसमें स्पीड तो होगा ना। जब आप ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो गति रहता है उसमें। तो मे का सेंस आपका हो गया कि नदी में वो गिरा तो मोशन के साथ गिरा। इसी प्रकार से गाइस अगला यूज करेंगे और वो होगा आपका after का। और after का यूज आप तब करते हैं जब आप किसी के पीछे पड़ना, जब आप किसी को फॉलो करते हैं तो फिर उसमें आप यूज कर सकते हैं after का। दूसरा हो सकता आपका कि किसी के बाद में, मतलब बाद में के लिए साइंस आप यूज करते हैं after का। इसी प्रकार से आप समझेंगे किसी के पीछे पड़ना के साइंस में after का यूज करते हैं तो कैसे होगा। एग्जाम्पल देखिए, शी इज after राहुल, इसका मतलब ये है कि वह राहुल के पीछे पड़ी हुई है, मतलब राहुल को वो फॉलो करती है। इस प्रकार से हो जा रहा है कि राहुल के पीछे पड़ी हुई है, अब किस सेंस में पड़ी हुई है आई डोंट नो, ठीक है, अब लेकिन वो पीछे पड़ी हुई है। इसी प्रकार से अगला है I am after my goal, मैं अपने लक्ष्य के पीछे पड़ा हुआ हूँ, मैं लक्ष्य को अपना फॉलो कर रहा हूँ कि I can achieve it one day. इस प्रकार से क्या हो जाएगा, I am after my goal, मैं अपने लक्ष्य के पीछे पड़ा हुआ हूँ। इस प्रकार से हो गया। तो यहाँ पर मेरा लक्ष्य जो है इसके पीछे मैं हूँ, इसलिए यहाँ पर आपको क्या यूज करना होगा, after का यूज करना होगा गाइस।
इसी प्रकार से गाइस अगला है police is after the thief. अब देखिए पुलिस जो है वो चोर के पीछे पड़ा हुआ है, चोर के पीछे पड़ा हुआ उसको फॉलो कर रहा है कि कहीं वो चोरी ना कर ले, ये गलत उल्टा काम ना कर दे, इस प्रकार के सेंस में तो उसके पीछे पड़ा हुआ है कौन, पुलिस। तो यहाँ पर आपको after का यूज करना है। यहाँ पर आप देख ले किसी के पीछे पड़ना के सेंस में आप after का यूज कर सकते हैं। सो गाइस अगला यूज समझते हैं और वो after का ही लेकिन दूसरे सेंस में वो होगा आपका बाद में के सेंस में। तो चलिए एग्जाम्पल, एग्जाम्पल हो जाएगा ही कैम after 10 मिनट्स, मतलब ये होगा कि वो, वो 10 मिनट बाद आया। आप समझ जाएगा यहाँ पर after कौन सा मीनिंग दे रहा है, बाद का मीनिंग दे रहा है, और यहाँ पर टाइम के साथ यूज हुआ है कि after 10 मिनट्स मतलब 10 मिनट बाद। इसी प्रकार से है कि I will go after you, मैं आपके बाद जाऊंगा। अब समझिएगा किसके बाद, बाद में क्या सेंस दे रहा है, ये after क्या दे रहा है, बाद में। जैसे हो जाएगा ना कि I will go after you, I will learn after you, इस प्रकार से हो जाता है। तो आप इस प्रकार से समझ सकते हैं। अगला है Rahul reached the station after 20 minutes. इसका मतलब ये हो गया कि राहुल 20 मिनट बाद स्टेशन पहुंचा। आप समझिएगा यहाँ पर आपका क्या हो गया, बाद मीनिंग दे रहा है, बाद का कौन ही after दे रहा है। After मतलब क्या हो गया आपका बाद में का सेंस दे रहा है। और यहाँ पर आप समझ पा रहे हैं कि after के लिए भी आप यूज करते हैं, after का यूज करते हैं, बाद में के लिए आप यूज करते हैं after का। सो गाइस आज की वीडियो में आपने देखा कि किस प्रकार से हम यूज कर सकते हैं on, with, from, off, into और after का, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट था जानना, इसलिए आप उसे जान चुके हैं। इस प्रकार से आप उसे यूज कैसे ताकि आपको पता चल सके कि कैसे हम इसको यूज करेंगे और अपनी spoken English और राइटिंग में इसे इजिली अंडरस्टैंड कर सके। सो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, that's all for today.